दिन ढल जाए हाय रात न जाए। क्या आप भी कोई ऐसे जन हैं जिन्हें सब कुछ मालूम है कि दिन में अपनी स्किन पर क्या लगाना है, कैसे लगाना है, कितना लगाना है, कैसे खूबसूरत दिखना है, पर रात का रूटीन थोड़ा सा टेढ़ा हो जाता है और हमारी स्किन हेल्दी नहीं रह पाती। जी हाँ, अगर आप कोई ऐसे जन हैं जो रूटीन फॉलो करते हैं, एक डिसिप्लिन फॉलो करते हैं, ताकि जब भी आपको बाहर जाना हो ज़्यादा हसल ना हो और एकदम से हल्का टचअप करके आप बाहर निकल सकते हैं, तो आज मैं आपके साथ शेयर करने के लिए आई हूँ अपना फिलहाल का winter skin care night routine, जिसको फॉलो करने से I am pretty sure कि आपको स्किन केयर में भी बहुत इजाफा मिलने वाला है और जब भी आप बाहर जाना चाहेंगे ज़्यादा परेशानी आपको नहीं होगी, थोड़ा बहुत करके और आप निकल सकते हैं। तो आइए जानते हैं कि मेरा स्किन केयर रूटीन क्या है। अगर आप भी इसमें से आइडियाज़ लेना चाहते हैं तो पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा। आइए बात करते हैं। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो बिना वक्त गवाए जल्दी से नीचे जो लाल रंग का बटन है जिस पर SUBSCRIBE लिखा है उसको क्लिक कर दीजिए, क्योंकि कहीं वीडियो हाथ से निकल गई तो फिर पता नहीं कब मुलाकात होगी, दोबारा टकराए ना टकराए, है कि नहीं। उस बेल नोटिफिकेशन को जरूर क्लिक कर लीजिएगा, क्योंकि अगर आप अपने दिनचर्या में कहीं बिजी हो भी जाएं तो नोटिफिकेशन आपको याद दिलाएगा कि preity prerna एक नया मैजिक लेकर आ चुकी है। स्वागत है मेरे परिवार का उनके अपने चैनल preity prerna पर। आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ हैं, खुश हैं, अपना ख्याल रख रहे हैं और विंटर सीजन में धूप की प्रतीक्षा कर रहे हैं। जी हाँ, काफ़ी ज़्यादा देर लगा दी, आज तो धूप आई ही नहीं है। कहाँ कहाँ पर धूप आई है हमें भी बताइए ताकि हम भी आनंद ले सकें कि भाई कहीं तो कोई इंजॉय कर रहा है। आज के वीडियो में मैं आप सभी के साथ शेयर करने के लिए आई हूँ अपना current winter skin care night routine, यानी कि रात के समय आप अपनी स्किन का ख्याल कैसे रख सकते हैं। क्या ज़रूरत है रात के समय अपनी स्किन का ख्याल रखने का, सोना ही तो है। जी हाँ, देखिए जब आप छोटे थे तो डॉक्टर्स हमेशा कहते थे कि आपकी जो नाइट स्लीप है it is the most important of all. क्यों? क्योंकि ग्रोथ इस समय पे होती है। अगर आप एक्सरसाइज करते हैं तो वेट लॉस रात के समय पे होता है, अगर आपको चोट लगी है तो हीलिंग रात के समय होती है। एवरी सिंगल रेजुविनेटिंग प्रोसेस हमारी बॉडी में रात के समय ही होता है व्हेन वी आर स्लीपिंग. इसीलिए सोते समय आप जितना अच्छा कंडीशनिंग करेंगे, जी हाँ, आप ये मत सोचिएगा कि आप कुछ करते हैं, जी बिल्कुल नहीं, हम सिर्फ कंडीशंस प्रोवाइड करते हैं, बाकी हमारी ये जो इंटेलिजेंट बॉडी है ये खुद अपने आप को रिपेयर करती है, रेजुविनेट करती है, हील करती है, ये सब खुद करने के लिए सक्षम है। आप सिर्फ कंडीशंस प्रोवाइड करते हैं। समझ में आया? तो बस यही कंडीशन हमें अपनी स्किन को रात के समय प्रोवाइड करनी है ताकि वो बहुत अच्छे से हील कर सके, अपने आप को रेजुविनेट कर सके, डेड स्किन को हटा सके, नए सेल्स को बहुत अच्छे से दोबारा से जनरेट होने में हेल्प कर सके। समझ में आ गया? अब कोई भी ये गलती नहीं करेगा कि ऐसे ही you know makeup में सो गया या किसी भी तरह का मुंह नहीं धोया ऐसे ही सो गए। That's one of the most important reason कि आपकी स्किन खराब और परेशान रहती है। दिन भर बोलते रहते हैं पिंपल्स हो रहे हैं, ये हो रहा है, वो हो रहा है, और रात को बिना मुंह धोए सो गए, हुई ना परेशानी। तो ये समझिए कि रात के समय का रूटीन डिसिप्लिन अगर आप फॉलो करते हैं तो सारी की सारी स्किन की परेशानियां आपको खुदा हाफिज कह के निकल लेंगी और आप काफ़ी खुश रहेंगे।
अपना night skin care routine आप सभी के साथ शेयर करने से पहले मैं अपने पूरे परिवार को एक छोटी सी हिदायत देना चाहती हूँ कि आपको ये सारे के सारी चीज़ें अपने लिए करने की आवश्यकता नहीं है। अगर आपको कोई एक दो स्टेप अपने लिए समझ में आते हैं और आपके रूटीन में फिक्स हो जाते हैं तो आप उनको ही अपना सकते हैं। जो प्रोडक्ट्स मैं यूज़ कर रही हूँ, ज़रूरी नहीं है कि आप भी वही यूज़ करें, आप उनके सब्सटीट्यूट्स ले सकते हैं, आप जिनके लिए कंफर्टेबल हैं आप उनको ले सकते हैं। And you can curate your own routine. Routine होना बहुत आवश्यक है, बिना डिसिप्लिन के कोई भी चीज़ अचीव नहीं की जा सकती। एक आध दिन आप कर लेंगे हो जाएगा, लेकिन बिलीव मी, जब आप रूटीन एक सिस्टम फॉलो करते हैं, डिसिप्लिन फॉलो करते हैं, तब आपको चेंजेस दिखने स्टार्ट होते हैं। तो ये सिर्फ एक सजेशन है, अगर आप फॉलो करेंगे तो बहुत बढ़िया, अदरवाइज ठीक है, अभी भी चल रहा है, आगे भी चलेगा। तो मेरा night skin care routine start होता है step number one, brushing my teeth. अब ऑब्वियसली आप पूरा का पूरा स्किन केयर कर लेंगे और उसके बाद ब्रश कर रहे हैं तो टूथपेस्ट का deposition around the mouth possible है, बिल्कुल हो सकता है, जिसकी वजह से डार्कनिंग हो जाती है कुछ लोगों को जो कि टूथपेस्ट के लिए एलर्जिक होते हैं। मैं कई बार ये विस्तार में डिस्कस कर चुकी हूँ। तो सबसे पहले आप ब्रशिंग करके इससे एकदम से फ्री हो जाइए और इसके बाद step number two is cleaning your face. अब ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है। कई बार लोगों को लगता है आज हमने मेकअप नहीं किया, फाउंडेशन नहीं लगाया, बीबीसीसी क्रीम नहीं लगाई है, तो क्लीन करने की आवश्यकता नहीं है। अगर आपने सनस्क्रीन भी पहना है, मॉइस्चराइजर भी लगाया है, अगर आपने कुछ भी अपने चेहरे पर लगाया है, you have to get rid of it. आपको उसको हटाना ही है चेहरे से, जिसके लिए सबसे पहला विकल्प जो मैं सजेस्ट करूंगी वो है माइसेलर वाटर, जो कि चार्ज पानी होता है, जिसको आप किसी भी कॉटन पैड में, मेकअप रिमूविंग पैड में, किसी भी चीज़ में लेकर और अपने चेहरे को अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। ये चार्ज पार्टिकल आपके चेहरे पर मौजूद किसी भी फॉरेन बॉडी को एकदम से you know अपने साथ ले लेता है और बाहर आ जाता है और आपका चेहरा बिल्कुल क्लीन हो जाता है। अगर आपके पास मिसेलर वाटर नहीं है और आप मेकअप रिमूवर्स का इस्तेमाल नहीं करते हैं तो भी कोई परेशानी नहीं है। आपको लेना है ऑयल, कोई सा भी ऑयल आप यहाँ पर ले सकते हैं। कोकोनट ऑयल कॉमेडोजेनिक होता है, रात को आपकी स्किन पर रह सकता है, इसीलिए अगर आप उसका इस्तेमाल कर रहे हैं तो मेक श्योर कि इसके बाद आप बहुत अच्छे से क्लेंजिंग करें। तो आप कोई भी ऑयल ले लीजिए। मैं यहाँ पर मैं नॉर्मली मिसेलर वाटर का इस्तेमाल करती हूँ, पर आपको डेमोन्स्ट्रेट करने के लिए मैं यहाँ पर ऑयल ले रही हूँ और अच्छे से इसको अपने हाथों में चार्ज करके हल्का सा गुनगुना करके और उसके बाद पूरा का पूरा जो भी मेकअप, सनस्क्रीन जो भी आपने लगाया है उसको आप मेल्ट कर देंगे। लिटरली ऑयल में वो सारी चीज़ें एकदम से मिक्स हो जाती है, मेल्ट हो जाता है। थोड़ा काला हो सकता है चेहरा, अगर आपने ज़्यादा लाइनर लगाया तो बिल्कुल काली आंखें हो जाएंगी, बट जस्ट don't worry. आप एक टिश्यू लेंगे, सॉफ्ट टिश्यू जो कि फेस के लिए सूटेबल है, और इसको क्लीन कर देंगे और आप देखेंगे कि आपका चेहरा बिल्कुल जो मेकअप है ना कंप्लीटली गॉन और कोई डिहाइड्रेशन नहीं है, क्योंकि ऑयल अपने आप में एक बहुत ही खूबसूरत सा हाइड्रेटर है।
जैसे ही आप अपने स्किन को क्लीन कर देते हैं, इसके बाद जो भी फेस वॉश आप इस्तेमाल कर रहे हैं, जो भी आप उसको लेंगे और अपने चेहरे को अच्छे से वॉश करेंगे ताकि वो सारा का सारा जो ऑयल है वो बाहर आ जाए, क्योंकि ऑयल सारा मेकअप लेके ऑलरेडी बाहर आ चुका है। अब हमें ऑयल को हटाना है। इसके बाद आपका चेहरा इतना सॉफ्ट, सपल और क्लीन महसूस करेगा कि ऑब्वियसली अब रिलैक्स्ड पूरा दिन खत्म हो चुका है and you will be really really relaxed. मेरे स्किन केयर रूटीन का step number 4 is optional and that is scrub. देखिए, अगर आप DIY face wash का इस्तेमाल कर रहे हैं तो यकीन मानिए कि आपको शायद, अ, 15 दिन में एक बार इसकी ज़रूरत पड़ेगी, लेकिन अगर आप मार्केट बेस्ड प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल कर रहे हैं फेस वॉशेस का, तो कई बार आपको you know हफ्ते में 2 बार भी ज़रूरत पड़ती है स्क्रबिंग की। तो जैसे आप कंफर्टेबल हैं, आप हल्का सा गुनगुना पानी लेके अपने उन एरियाज पर लगा लीजिए जहां पर डेड स्किन का डिपोजिशन होता है। For me it's like this area, nose के अराउंड, लिप्स के अराउंड एंड चिन एरिया। तो आपके लिए जो भी, अ, एरिया है आप वहां पर अच्छे से हल्का स्टीम करके एंड हल्का हल्का स्क्रब कीजिए जिससे भी आप कंफर्टेबल हैं, and just get rid of the dead skin. Done. Step number 5, toning. अब रात का समय है तो आपको कोई मार्केट बेस्ड टोनर नहीं लगाना है, बिल्कुल भी नहीं। हम अपनी स्किन को ब्रीथ करने की स्पेस देने वाले हैं, उसको सही कंडीशंस देने वाले हैं। इसीलिए अगर आप गुलाब जल का इस्तेमाल करते हैं, आपको सूट करता है, तो सिर्फ गुलाब जल स्प्रे कर लीजिए। It's absolutely a neutral water और आपके स्किन का जो भी पीएच ऊपर नीचे अगड़म चगड़म हो रखा है वो फिक्स हो जाता है और आपके स्किन को एक नेचुरल कंडीशन मिलती है। और इसको आप नेचुरली सूखने दीजिए, ऐसा नहीं कि लगा के और पोंछ दिया, नहीं, लगा के रहने दीजिए, अपने आप एब्जॉर्ब होने दीजिए और आपको डिफरेंस शायद इमीडिएटली ना दिखे, पर जब करते रहेंगे डिसिप्लिन वे में तो आपको डेफिनेटली दिखेगा कि स्किन काफी ज्यादा बेहतर तरीके से टोन हो रही है। स्टेप नंबर 6, मॉइस्चराइजेशन। अब क्योंकि मैंने आपसे कहा कि मार्केट बेस्ड किसी भी चीज का आपको इस्तेमाल नहीं करना है, तो अगर आपने DIY Mouisterizer अपने लिए बनाया हुआ है तो आप उसका इस्तेमाल कीजिए। बहुत ही आसान है बनाना और इतना एपिक है कि आप मतलब महीनों उसको, अ, you know बिना रेफ्रिजरेशन के स्टोर कर सकते हैं और बहुत अच्छी, अ, मॉइस्चराइजेशन आपकी स्किन के लिए अचीव कर सकते हैं। अगर आपने DIY Mouisterizer नहीं बनाया है तो आप यहाँ पर ग्लिसरीन प्लस रोज वाटर का एक मिक्स बनाकर रख सकते हैं, इसका एप्लीकेशन कर लीजिए। ये बिल्कुल नॉर्मल होता है आपकी स्किन, मतलब लिटरली आपकी स्किन पर जब ये जाता है ना, नेक्स्ट डे आपको पता चलेगा इतनी सॉफ्ट एंड सपल स्किन हो जाएगी कि नेक्स्ट डे आपको लगेगा शायद मॉइस्चराइजर की जरूरत नहीं है। यकीन मानिए इतना हाइड्रेटिंग ये होता है। आप इसका भी, अ, इस्तेमाल कर सकते हैं। या फिर अगर आप कोई ऐसे जन है जिनकी स्किन सुपर ड्राई है, मतलब हद से ज़्यादा, आप सिर्फ बादाम का तेल लीजिए, कोई मॉइस्चराइजर मत लगाइए और हल्का हल्का you know pat dry करते हुए अपनी पूरे स्किन पर बादाम के तेल का एप्लीकेशन कर लीजिए।
ये तीन ऑप्शंस आप अवेल कर सकते हैं स्टेप नंबर सिक्स यानी मॉइस्चराइजेशन के लिए। इस रूटीन के स्टेप नंबर सिक्स को कंप्लीट करने तक आपकी फेशियल स्किन एब्सोल्युटली क्लीन हो चुकी है, हाइड्रेट हो चुकी है। अब हम बात करते हैं आपके आईब्राउज एंड आईलैशेस के बारे में। इसके लिए आप एक एम्प्टी मस्कारा बॉटल ले सकते हैं, इसको अच्छे से वॉश कर लीजिएगा पहले। वॉन्ड भी अच्छे से क्लीन होना चाहिए, बॉटल भी क्लीन होना चाहिए। मेरे पास एक एम्प्टी बॉटल है ऑलरेडी जिसका मैं यहाँ इस्तेमाल कर रही हूँ। और इसमें आपको लेना है equal parts of castor oil यानी कि अरंडी का तेल एंड बादाम का तेल। जी हाँ, इन दोनों को अच्छे से मिक्स करके एक बॉटल में आप स्टोर कर लीजिए। रात के समय आपको सिर्फ इसको खोलना है, अपने आई लैशेस पर और अपने आईब्राउज पर आप अच्छे से लगा लेंगे। कैस्टर ऑयल आपका अगर कुछ भी पोर्शन अगर चोट लगी है, वहाँ पर हेयर फॉलिकल्स है ही नहीं, उसकी मैं बात नहीं कर रही हूँ, बट अगर आपकी ग्रोथ हल्की है तो कैस्टर ऑयल का रेगुलर एप्लीकेशन आपकी ग्रोथ को बहुत ज़्यादा रेगुलेट कर देगा और इवन ग्रोथ आपके आईब्राउज और आपके आईलैशेस पर रहेगी, दैट्स फॉर श्योर। और अगर आंखों पे लग भी जाता है, पहले तो कोशिश कीजिए ना लगे, पर अगर लग भी जाता है तो कोई परेशानी नहीं है। बिलीव मी, मैं कई बार लगा लेती हूँ, बहुत अच्छी नींद आती है, कोई परेशानी आपको नहीं होगी। स्टेप नंबर एट, आपके लिप्स का टेक केयर। जो भी लिप केयर आप इस्तेमाल करते हैं, मैं नॉर्मली बोरोलिन का इस्तेमाल करती हूँ, but it varies a lot. कभी मलाई लगा सकते हैं आप, किसी दिन आप घी लगा सकते हैं, किसी दिन आप कोई भी लिप बाम जो यूज़ कर रहे हैं वो लगा सकते हैं, आप कोई भी लिप टिंट अगर इस्तेमाल कर रहे हैं, मॉइस्चराइजिंग लिप टिंट, उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई परेशानी नहीं है। एंड आपके लिप्स नेक्स्ट डे, ये सब कुछ जो हम कर रहे हैं ना, रिजल्ट्स आपको नेक्स्ट डे दिखते हैं, बहुत अच्छे और खूबसूरत रिजल्ट्स आपको दिखने मिलते हैं। इस रूटीन का step number nine is taking care of your hands and feet. देखिए, बहुत सारे लोग होते हैं कि you know वो बिल्कुल वेट करते हैं कि जब तक एड़ियां बिल्कुल फट ना जाए ना, तब तक हम उनका देखभाल नहीं करेंगे, उनके बारे उनको देखेंगे भी नहीं। इट्स नॉट हेल्दी, ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। इसीलिए प्लीज़ जितनी बार आप हैंड वॉश करते हैं उसके बाद कोई हैंड क्रीम हैंडी रखिए अपने आसपास, उसको लगा लीजिए। जितनी बार भी हम लोग सुबह नहाने के बाद सब सॉक्स पहन लेते हैं, उसके बाद रात को ही उतारते हैं, तो या तो सॉक्स पहनने से पहले आप हल्का सा ऑयल लगा लीजिए, या फिर रात को जब आप सो रहे हैं सॉक्स निकालते हैं, वॉश कीजिए अपने पैरों को और उसके बाद अच्छे से मॉइस्चराइज करके और फिर सोइए। इट्स वेरी वेरी हेल्दी और आप देखेंगे कि आपकी जो एड़ियाँ बहुत ज़्यादा सिवियर हो जाती हैं, सिवियर हालत तक चली जाती हैं, वो नहीं होंगी और आपके हाथ पैर बिल्कुल मॉइस्चराइज रहेंगे every single time. It's very healthy, please इसको फॉलो कीजिए। अपने हाथों को, हथेलियों को, पैरों को, एल्बोज को, नीज को, इनको मॉइस्चराइज करिए एंड देखिए कि आपकी जो स्किन है वो बिल्कुल भी परेशान नहीं होगी। इस रूटीन का last but definitely not the least step is reading and relaxing.
आप अपनी स्किन का ख्याल रखना चाहते हैं और टेंशन में हैं, स्ट्रेस में हैं, कल क्या होगा, मैम क्या कहेंगी, स्टूडेंट्स को क्या पढ़ाना है, कल खाना क्या बनाना है, वो जो परसों बहस हुई थी उसका रिजल्ट नहीं निकला, वॉट एवर इट इज़, ये सारी स्ट्रेस की बातें आपके चेहरे पर आती हैं। जी हाँ, ट्रैवल करके देखिए, हल्का सा स्ट्रेस होता है, स्किन पूरी अजीब सी हो जाती है ना, अगड़म शगड़म हो जाती है ट्रैवलिंग के दौरान। It's all because of stress, जिसको हम स्ट्रेस नहीं कहते हैं, हम उसको कहते हैं कि नहीं ये स्ट्रेस थोड़ी है, ये स्ट्रेस है। इसीलिए रात को रीड करना, रिलैक्स करना, अगर आप कैंडल्स के शौकीन हैं तो हल्का सा you know fragrant candle जला लिया, हल्का म्यूजिक सुन लिया। Read, reading is something one of the best exercises, क्योंकि आपका माइंड जो होता है जहां भी आप सोच रहे हैं डाइवर्ट होके कहीं और चला जाता है और आपका स्ट्रेस गायब हो जाता है। बहुत अच्छी नींद आती है और एक अच्छी नींद अच्छी स्किन के लिए बहुत आवश्यक है, बहुत ज़्यादा आवश्यक है। इसीलिए please have a good night sleep. अगर आप ये सारी की सारी चीज़ें फॉलो करते हैं तब तो आई प्रॉमिस यू कि आपको कोई भी ऐसी परेशानी नहीं होगी कि लास्ट मोमेंट पे आपको बहुत ज़्यादा you know बिल्कुल ऐसे कुछ रगड़ा रगड़ी करनी पड़ रही है, बिल्कुल नहीं। आपकी स्किन हेल्दी रहेगी, आपके हैंड्स एंड फीट अच्छे रहेंगे, आप बहुत अच्छे से you know ready हो सकते हैं whenever you want to go out. तो येस, ये मेरी कोशिश थी आप सभी के साथ शेयर करने की मेरा skin care routine जो कि मैं रात के समय फिलहाल कर रही हूँ और ये मुझे बहुत अच्छे रिजल्ट्स दे रहा है और अगर आप भी फॉलो करेंगे तो मुझे पूरा यकीन है कि आपको भी बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। So do follow this routine जितना भी आप फॉलो कर सकते हैं और वापस आके हमें अवश्य बताइएगा कि आपके लिए किन किन स्टेप्स ने काम किया और आपको क्या रिजल्ट्स मिल रहे हैं। परिवार के सभी सदस्य आपके जितने भी फीडबैक होते हैं उनको अप्रिशिएट करते हैं और आप सभी को थैंक यू कहना चाहते हैं मेरे माध्यम से। So thank you so very much. मैं आप सभी से मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में with something magical for your hair, skin and health. तब तक के लिए लाइक करना मत भूलिएगा, नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने फ्रेंड सर्कल में इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। I see you all in the next one. Till then take really good care of yourself.